आप सभी अभ्यार्थियों का स्वागत है और आज हम यहाँ पे स्टार्ट करने जा रहे हैं के विए सिरीज का स्वाल्ड सैंपल विपर आपके सामने जो दिख रहा है 2017 स्कीम का यह पेपर है चली तो स्टार्ट करते हैं दोस्तो ओके तो सबसे पहले देखते हैं यहाँ पे हमारे पास में question first है हमारे सामने देखी क्या कहा जा रहा है इस question में कि आपको पूछा जा रहा है कि ऐसा student बताइए जो की कोई भी game नहीं खेलते हैं तो यह दोस्तो question बहुत ही आसान फील हो रहा है बड़े अराम से इनको हम solve कर सकते हैं ओके देखें किस तरीके solve करेंगे ओके सो देखेंगे कैसे करेंगे इस question को तो इस question को करने के लिए कोई ज्यादा मुस्किल नहीं इस question को करने के लिए let f and h denote the number of student playing football and hockey so nf equals to 548 and nh equals to 367 then nf intersection h equals to 198 so guys सबसे पहले आप nf union h calculate कर दीजे and so simple आपके पास total student कितने लिए गए है 1000 so ना खेलते हैं football ना खेलते हैं hockey so nf union h का intersection f union h का full complement that is equals to n union union minus total जितने भी खेलते हैं football union hockey so football union hockey की कैसे हमने निकाल रखे हैं how many 283 so 283 sorry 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 717 so 1000 minus 717 कर देंगे और यह आपका answer आ जाएगा okay next question is if b is a unit vector then a dot b in times b plus b cross a cross b हम लोग जानते हैं कि a cross b जो होता है b के perpendicular होता है because a cross b is the perpendicular vector both to a and b so अगर आप b के साथ cross करेंगे a का तो कितना आ जाएगा 0 आ जाएगा भाई यह वाला पार्ट तो आपके पास में 0 आ जाएगा okay यह वाला पार्ट तो totally कितना हो जाएगा आपके पास में 0 हो जाएगा okay क्योंकि b cross a cross b b cross a cross b आप इस तरीके से निकाल सकते हो 0 हो जाएगा इसके पास क्या बच गया, आपके पास में A.B into B बच चुका है, तो A.B into B, इसको कैसे solve करेंगे देखिए, आपके पास पहले data क्या दिये है, कह रहा है, if B is a unit vector, then A.B times B, plus B cross A cross B, देखिए, यहाँ पर triple product involved है, देखिए, यहाँ पर थोड़ी सी मैंने गलती कर दी आपको बताने में, so sorry for that, यहाँ पर जो हमारे पास है, यह vector triple product लगा हुआ है, और मैंने जो बोला था आपको, कि B cross A cross B, exactly that is not equal to 0, क्योंकि B, अगर dot product करोगे आप A cross B के साथ, तो मैंने वो idea dot को लेके बोल दिया था, ठीक तो cross के साथ कभी 0 नहीं होगा, याद रखेगा, तो यहाँ पर cross लगा हुआ है, तो हम क्या गरेंगे, इसको systematically हम open करते हैं, आईए देखते हैं कि इसको किस तरीके से हम open करते हैं, तो इसको open करने के लिए हमारे पास A dot B into B है, अब देखिए, यह कैसे open होता है, सबसे पहले दूर वाले के साथ जाता है, और यह बाहर रहेगा, मतलब B dot B times vector A, okay, B dot B times vector A minus B dot A, और फिट times vector B, तो B dot B times vector A, और B dot A times vector B, अब देखिए, यह चीज और यह जो चीज है, दोनों क्या है, equal हैं, तो इनको आप cancel कर सकते हैं, मैं किन चीजों के बारे में बात कर रहा हूँ, एक कि यह पार्ट और यह कि यह पार्ट है, यह दोनों equal हैं, तो cancel हो गए, तो हमारे पास कितना बचा, हमारे पास बचा है, mod B dot B into A, and किसी vector का double बार product करोगे, so B dot B that is equal to vector B का square, और any vector is equal to mod of B का square, so यह हमारे पास कितना हो जाएगा, B dot B का square, और into कितना हो जाएगा, A, okay, into A, और आपको पता है कि mod of B की value किती है, mod of B की value 1 है, तो 1 multiply by A vector, answer कितना आएगा, इसका A आएगा, okay, तो एक चीज़ और बता दो देखिए, यहाँ पर किसी question के पर vector नहीं लगा, जब bold letters होते हैं, उनका मतलब vector ही हुआ करता है, जैसे में आपके पास में bold letter दिये हुए है, तो bold letters का मतलब vector ही निकाला करिए, ओके तो यह भी बहुत आसान question, बट concept याद रखेगा, कि जो भी मैंने बताया, जिस पर मुझसे गलती हुई थी, कि अगर आपके पास में A dot A cross B आएगा, ओके तो definitely answer इसका कितना कर दो, 0, अगर आप कुछ आपको दिया है, तो आपको उसको systematically open करना पड़ेगा,